हाँ जी।
मैडम आप ना बहुत खूबसूरत हो।
ये कौन था? बहुत ही अजीब था। ऐसे किसी के घर में घुस के कैसे किसी को खूबसूरत बोल सकता है?
वो मैडम मैं ये कह रहा था, आप ना बहुत खूबसूरत हो।
पता नहीं कौन है ये पागल, रोज रोज ही आ जाता है।
अरे मैडम आप ना बहुत खूबसूरत हो। अब मैं आपको क्या ही बताऊं, मैंने जब आपको पहली बार देखा था ना, तब से मेरी रातों की नींद उड़ चुकी है।
यार ये तो मुझे पक्का कोई साइको लग रहा है। अब तो मुझे इससे डर भी लगने लग गया है। आज आने दो इनको, मैं इनसे बात करती हूँ। सुनो, मुझे ना आपसे बात करनी थी।
हाँ जी। बोलो।
वो ना घर पे पिछले 2-3 दिन से कोई आदमी आ रहा है, वो ना एक ही बात बोलता है कंटिन्यू कि तुम बहुत खूबसूरत हो, तुम बहुत खूबसूरत हो, तुम बहुत खूबसूरत हो। अब ना मुझे उससे बहुत ज़्यादा डर लगने लग गया है।
डेली आता है?
हाँ डेली आता है, लगभग इसी टाइम पे ही आता है।
अच्छा चलो कोई बात नहीं, आज मेरी ऑफिस की छुट्टी है तो आज आने दो, फिर देखते हैं। ठीक है।
ठीक है,
हाँ।
लगता है वो आ गया है। चलो चलो देखते हैं।
चलो चलो, देखते हैं उसको।
अरे तुम फिर आ गए?
अरे मैडम आप है ना सच में बहुत ज़्यादा खूबसूरत है।
हाँ हूँ तो।
तो मैडम कृपया करके ये बात आप अपने पतिदेव को समझा दीजिए। वो क्या है ना मैडम, जब भी मेरी पत्नी कपड़े सुखाने के लिए छत पे जाती है तो आपके पति पीछे पीछे छत पे आ जाते हैं और फिर घंटे तक खड़े होकर उसको घूरते रहते हैं और ज़बरदस्ती उसके साथ बातें करने लगते हैं। मैं आपसे कह रहा हूँ, आप उनको समझा दीजिए कि वो मेरी वाइफ के साथ चक्कर चलाना बंद कर दे, नहीं तो अच्छा नहीं होगा। मुझे लगता है आप मेरी बात अच्छे से समझ गए होंगे और आप अपने पति को भी समझा देंगे। ठीक है, मैं चलता हूँ।